Hello students, how are you बेटा? मैं आपकी English teacher Usha ma'am. Today we are going to start our sixth chapter of plus two class on saying please, written by A G Gardiner. बेटा इसके हमने Long Question Answer, शॉर्ट आज Long Question Answers करने हैं। इसके Short Question Answer हम ऑलरेडी कर चुके हैं। मेरे ख्याल में ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे और अब हमने इसके Long Question Answer करते हैं। और लॉन्ग क्वेश्चन जो है बेटा वो हमारे बोर्ड के हिसाब से ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इनमें से एक क्वेश्चन आ ही जाता है, तो इसलिए मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको अच्छी तरह से ये सारे क्वेश्चन समझ आ सके। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि बेटा हमारी ज़िंदगी में अगर हम किसी के साथ बात करते हैं तो हमें कुछ वर्ड्स हैं, अगर हम पोलाइटली यूज़ करते हैं उनको, प्लीज़, thank you, ऐसे शब्द यूज़ करते हैं तो हमारी लाइफ मेरे ख्याल में काफ़ी स्मूथ हो जाएगी, हमारी लाइफ काफ़ी इजी हो जाएगी, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा। अगर हम किसी के साथ रूडली बिहेव करते हैं तो बहुत सारे लड़ाई झगड़े यानी होने के चांसेस रहते हैं। तो let us start first question. Write in your own words the theme of the chapter on saying please. तो इसका आंसर है this essay tells us about the value of good manner. ये जो एसे है वो हमें गुड मैनर की वैल्यू के बारे में बताता है, उसकी महत्ता के बारे में बताता है। Bad manners are not a legal crime. जो बैड मैनर्स होते हैं वो एक कानूनी अपराध नहीं है। But a man with bad manner is disliked by everybody. लेकिन एक इंसान अपने बैड मैनर्स के कारण, बुरे बर्ताव के कारण हर एक उस, उसको कोई लाइक नहीं करता, उसको डिसलाइक करता है। Words like please and thank you help us in making our passage through the life smooth. अब शब्द जो कि प्लीज़ और थैंक यू वर्ड्स होते हैं वो हमें हमारी लाइफ को स्मूथ करने में वो बहुत ही अच्छी भूमिका निभाते हैं। The law does not permit us to hit back. हमें कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम किसी को चोट पहुंचाएं। If we are the victims of bad manner, अगर हमारे साथ कोई बुरा बर्ताव, बुरा व्यवहार करता है। Bad manners create a chain reaction. Bad manners जो होते हैं, बुरा बर्ताव जो होता है वो एक चेन, एक रिएक्शन बना देता है, यानी कि एक के बाद एक घटना होनी शुरू हो जाती है। A good manner person will find that his work become easier by ready by the ready cooperation of other. कहते हैं कि एक गुड मैनर्ड पर्सन जो होता है वो अपने काम को, वो क्या ढूंढता है कि उसका काम इजी बन सके दूसरों के कोऑपरेशन के साथ। अगर हम एक दूसरे का को, दूसरे को कोऑपरेट करेंगे, सहयोग देंगे, तो शायद हमारा काम इजी हो सकता है, आसान हो सकता है। तो second question, describe the narrator's encounter with the bus conductor. अब नरेटर जो राइटर है वो बस कंडक्टर के साथ उसकी मुलाकात के बारे में बताइए। One day the writer boarded a bus. एक बार राइटर जो है बस में चढ़ जाता है। He found, वह क्या पाता है, that he had no money in his pocket, ये उसकी पॉकेट में कोई पैसा ही नहीं है। He told the conductor, वो कंडक्टर को बताता है that he had no money, उसके पास कोई पैसा नहीं है। He wanted to go back for the money, वो पैसे ला, पैसे लाने के लिए वापस जाना चाहता है। टू his surprise, वो बहुत हैरान हो जाता है। The conductor told him, जब कंडक्टर उसको कहता है that he did not need to go back for money, कि उसको पैसे लेने के लिए वापस जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। He gave the writer a ticket without demanding the fare. Fare means होता है यहाँ पर किराया। वो उससे किराया की मांग किए बिना ही उसको टिकट दे देता है राइटर को। The writer ask the conductor, जो राइटर है वो कंडक्टर से पूछता है where he, where he should send the fare, कि वो इसका किराया उसको कहाँ पर दे। The conductor told the writer that he would see him on the route someday, कि वो उसको कंडक्टर राइटर को बताता है कि वो किसी दिन फिर से यहीं ऐसे ही मिलेंगे तो वो उसको किराया दे सकता है। इन the mean time, उसी समय he found a shillings in his pocket, वो उसको कुछ पैसे उसके पॉकेट में मिलते हैं। And the account was settled, और जो वो उसने उससे पैसे टिकट, टिकट, टिकट ली होती है उसका जो पैसे होते हैं वो वहाँ पर उसका भुगतान हो जाता है। The writer's behaviour left a very good impression on the writer. अब कंडक्टर का जो बिहेवियर था उसने बहुत ही एक अच्छा प्रभाव राइटर के ऊपर डाला। Answer question number 3, draw a brief character sketch of the bus conductor in your own words. अब बस कंडक्टर का करेक्टर स्केच बेटा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका थीम और करेक्टर स्केच इस लेसन का वेरी इंपॉर्टेंट है। ये हमेशा ही लर्न करके जाइए जब आप एग्जाम देने जाओगे, क्योंकि इसमें से दोनों में से एक क्वेश्चन आ ही जाता है।
तो बस कंडक्टर का जो करेक्टर स्केच है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन का आंसर है the bus conductor was very cheerful and good natured man कि बस कंडक्टर जो था बहुत ही हंसमुख और अच्छे स्वभाव का आदमी था। He kept his passengers comfortable वो अपने पैसेंजर्स को, अपने यात्रियों को बहुत ही कंफर्टेबल रखता था, आरामदायक रखता था। He was very helpful to his passengers वे अपने पैसेंजर्स के साथ बहुत ही हेल्पफुल था, उनकी हमेशा सहायता करने के लिए तैयार रहता था। विद एल्डरली पैसेंजर्स जो बूढ़े पैसेंजर्स होते थे, बड़ी उम्र के लोग होते थे he was like a respectful son वे उनके साथ एक अच्छे बेटे की तरह, आज्ञाकारी बेटे की तरह बिहेव करता था। विद चिल्ड्रन चिल्ड्रन के साथ he was like a loving father वे एक अच्छे फादर की तरह, प्यार करने वाले फादर की तरह उनके साथ बात करता था। He crack jokes with the young ones और नौजवानों के साथ वो हंसी मजाक करता था। He took special care of the blind and handicapped people वो अंधे लोगों के साथ और हैंडीकैप्ड यानी कि अपाहज लोगों के साथ उनकी वो स्पेशल केयर करता था, उनकी देखभाल करता था। He was gentle and soft spoken वो एक भद्र पुरुष था और बहुत ही सॉफ्ट स्पोकन था, अच्छी वाणी बोलने वाला, अच्छे शब्द बोलने वाला, विनम्र रहने वाला इंसान था। Once he gladly agree to give the writer the bus ticket एक बार वो खुशी खुशी बस टिकट राइटर को देने के लिए वो तैयार हो जाता है, दे देता है उसको ticket and charge from him the later the fare later और उससे जो किराया है उसका वो बाद में लेता है। Once he trampled the writer's toe with his caused him great pain एक बार वो वो बस में राइटर की पैर की उंगली के ऊपर उसका पैर आ जाता है, उसको बहुत पेन का कारण बनता है। ही अपोलोजाइज टू हिम वे उसी वक्त उससे माफ़ी मांगता है। And travelling in his bus उसकी बस में ट्रैवल करते समय was like getting a great getting a lesson in good manner जब हम उसके कंडक्टर की बस में यात्रा करते हैं तो हमें गुड मैनर्स का, अच्छे बिहेव करने का एक अच्छा लेसन मिलता है। तो यही है कि बस कंडक्टर की सारी क्वालिटीज़। तो ये हमारा लेसन कंप्लीट होता है। मेरे ख्याल में सभी को ये क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। तो मेरी क्वेश्चन जितने भी मैंने समझाए हैं, मेरे ख्याल में आप इसको अच्छी तरह से लर्न करोगे और अच्छे मार्क्स लोगे। Thank you बेटा, thank you for watching my video. God bless you.